एक लंब है समय पहले एक गाउं में बलराम और छाया नमक पती-पत्नी एक छोटे गर में रहते थे। बलराम उसी गाउं में गोली सोडा बेच के उससे आय हुए पैसों से अपना परिवार चलाता था। हर रोज की तरह एक दिन बलराम सोडा बेचने निकलता है। सोडा सोडा रंग बिरंगी सोडा एक गलासिफ पांच रुपए आये भाई आये। ऐसे सोडा को बेचता है जब उसका बचपन का दोस्त सोडा पीनेज के दुकान आता है। बलराम क्या मैं तुम्हें याद हूँ मैं तुम्हारा बचपन का दोस्त हूँ। अरे हाँ, वरुन, कैसे हो तुम? मैं ठीक हूँ. तुम कैसे हो? मैं भी ठीक हूँ. क्या कर रहे हो तुम अब? मैंने अपने बल पर एक साड़ियों का दुकान शुरू किया है. और तुम क्या तब से ये गोली सोडाही बेच रहे हो? हाँ वरुन, इसमें क्या दिक्कत है? दिक्कत तुम्हें अभी नहीं नजर आएगा बलराम. फिलहाल तो ये सोडा बेचना ठीक ही है. लेकिन आने वाला कल का क्या? अब सब कुछ बदल गया है बलराम. कुछी दिनों में लोग सोडा खरीदना बंद कर देंगे. तब तक तुम्हें कुछ और व्यापार शुरू क कहां से मिलेंगे? आरे उसमें क्या? अपने कोई जान पैचान आदमी से थोड़े पैसे उधार लो. लाब आने के बाद उन्हें उनके पैसे लोटा दो. हो गया. हाँ, ये भी ठीक लग रहा है वरुन. ठीक है बलराम, मैं चलता हूँ. ऐसे कहके वरुन वहां से चला जाता है. बलराम, वो पूरा दिन अपने दोस्त के कहे बातों के बारे में सोचते रहता है. मेरे दोस्त ने जो कहां, वो ठीक ही कहां. अगर मैं भी उसकी तरह नया दुकान पहले ही शुरू कर देता, तो आज का दिन ही आलग होता. ऐसे सोचते हुए, अपने आपको अपने पतन को कहना चाहिए. और फिर जल्दी से दुकान भी शुरू कर देना चाहिए. चाया, चाया, जी, आ रही हूँ. चाया, तुमसे एक बात कहनी थी. हान जी, बोलिये न. मेरे जान पैचाम के कुछ लोगों से कुछ पैसे उधार लूँगा, और अपने ही गाउ में एक दुकान स्थापित करने की सोच रहा हूँ. बहुत सालों से करते हुए व्यापार को छोड़के, अचानक नया व्यापार क्यों जी? और अगर उसमें नुकसान हुआ तो हम लोगों को ही तो सहना होगा. तुम ऐसे क्यों सोच रहे हो? अगर लाब आया तो, ये सोचो हम कितने स्थान में रहेंगे? ऐसे कहके अपने एक दोस से निवेश के लिए कुछ पैसे ले आता है. पैसे तो ले आया हूँ. अब मुझे कौन सा व्यापार करना है? कौन सा दुकान गाओं में पहले से ही नहीं है? ऐसे सोचता है. हाँ, मिठाई का दुकान नहीं है गाओं में. मे मिठाई का दुकान शुरू करता है. उस गाओं में पहली बार एक मिठाई का दुकान शुरू करने पर सारे लोग वहां आके मिठाई खरीदते हैं. उससे बलराम का व्यापर अच्छा चलने लगता है. एक दिन बलराम के दुकान में एक पैचान का आदमी आता है. अरे बलराम, कैसे हो तुम? मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? मैं ठीक हूँ, मुझे दोगेजी लड़ू चाहिए लेकिन अब मेरे बास पैसे नहीं है, कल दे दूगा अरे इसमें क्या है? जरूर, मैं तुमें बहुत दिनों से जानता हूँ ना तल दे दो पैसे मुझे, ये लो मिठाई लेके जाओ ऐसे ही, एक दो को नहीं, बल्कि उसके पैचान के बहुत लोगों को ऐसे ही मिठाई तुरंट दे के, पैसे कल देने कहता था लेकिन कुछ ही दिनों में जिन लोगों को उधार देता है वो पैसे नहीं देते हैं उनके घर जाके पूछने पर भी वो मना कर देते हैं इससे बलराम के व्यापार में नुकसान आता है और दुकान को बंद करना पड़ता है दुकान के बंद होने पर बलराम बहुत दुखी होता है कुछ काम नहीं करता है और घर पे ही रहता है लेकिन कुछ दिन बाद जिन लोगों से उसने व्यापार शुरू करने के लिए पैसे लिए वो उसके घर जाके पैसे मांगते हैं इससे उसे पता नहीं चलता है कि वो क्या करे क्यों दुखी है जी आपके दुखी होने से कुछ नहीं बतलेगा जो हो गया सु हो गया ऐसे सोचे कि भले के ले ही हुआ है बाकी लोगों के बातों पे ज्यादा ध्यान मत दीजिए और हमेशा की तरह अपना व्यापार कीजिए ऐसे ही हम निवेश के पैसे उनको लोटा पाएंगे मुझे अपने दोस्त की बाते बिना सोचे समझे नहीं मानना था इसलिए इतना नुकसान हुआ जो मुझे अप सहना पड़ रहा है खम से कम अप से तुमने जैसे काँ वैसे ही करूँगा ध्यान से अपना व्यापार करूँगा ऐसे अपने किये हुए गलती का एहसास होता है बलराम को और वो हमेशा की तरह गोली सोडा का व्यापार करने लगता है ऐसे सोड़ा बेच के पैसे जमा करके उधार के पैसे चुका देता है तब से बलराम किसी और के बातों को नहीं सुनता था दिन में सपने नहीं देखके अपना काम ढंक से करने लगा और खुशी से वो और उसकी पत्नी जीने लगे तो इस कहानी का नहतिक क्या है? किसी और के जीवन को अपने से तुलना अच्छी नहीं है उससे सिर्फ दुख ही मिलता है जितना है उतने में खुश रहना सीखो